Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Dear students, जैसे कि आप सबको पता है कि आपकी बोर्ड परीक्षाएं सात मई से शुरू होने जा रही है। उम्मीद करता हूं कि आप सब स्टूडेंट्स की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर के आया हूं जो आपके एग्ज़ाम उपयोगी रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप अच्छे से लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा और सारे के सारे स्टूडेंट्स हैं वो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर्स कीजिए। अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो आज की वीडियो स्टूडेंट्स अपन स्टार्ट करते हैं। तो आज की जो वीडियो है स्टूडेंट्स वो Class 12th English Compulsory के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो के अंदर अपन Panorama Book के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स करने वाले हैं। वह Panorama Book के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स जो 2021 के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। तो स्टूडेंट, इससे पहले मैं जो राइटिंग चैप्टर से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन आंसर्स है उसकी वीडियोस भी मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दी है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो वॉच नहीं की है तो वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर यानी कि डाल रहा हूँ, उस लिंक को आप ओपन कीजिए और राइटिंग चैप्टर से रिलेटेड जो जो इम्पोर्टेंट है, जो 2021 के अंदर आने की संभावना है, उस वीडियोज़ को आप अच्छे से यानी कि देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो स्टूडेंट्स, आज जो वीडियो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ इससे यानी कि 10 नंबर के क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे और इसके अंदर मैं आपको 100 टाइप के क्वेश्चन भी बताने वाला हूँ Panorama Book से, और लॉन्ग टाइम के जो क्वेश्चन आएंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इसलिए आप अपनी नोटबुक अपने पास रखिए, जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आप क्वेश्चन को नोट करते जाइए, अच्छे से लर्न कीजिए। उम्मीद करता हूँ कि इन्हीं क्वेश्चन से एग्जाम के अंदर प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आज मैं जो बता रहा हूँ दोबारा आपको बता देता हूँ, Class 12th की दो बुक है, एक Rainbow और एक है Panorama। तो आज मैं Panorama Book से यानी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ और नेक्स्ट वीडियो के अंदर Rainbow बुक के यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मैं आपके लेके लिए लेके आ रहा हूँ, इसलिए इस वीडियो को आप अच्छे से यानी कि देखिए। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसमें अपन बात करते हैं, ये जो बुक है Panorama Book, इससे आपके 10 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। 10 नंबर के जो प्रश्न होंगे उसमें से 5 तो छोटे प्रश्न होंगे, 5 ही दिए होंगे और पांचों के पांचों करने होंगे और हर पर्सन 2 नंबर का दिया होगा एग्जाम के अंदर। तो कहने का मतलब क्या है, जो छोटे पर्सन होंगे उसके आंसर आपको 30 टू 40 वर्ड्स में लिखना होगा, 30 से 40 वर्ड्स में लिखना होगा और हर पर्सन 2 नंबर का होगा। कहने का मतलब 10 नंबर के तो छोटे पर्सन आएंगे। उसके अलावा अगर लॉन्ग टाइप क्वेश्चन की बात करें तो आपके एग्जाम के अंदर 3 बड़े प्रश्न दिए होंगे। कितने बड़े प्रश्न दिए होंगे? 3 बड़े प्रश्न दिए होंगे और 3 में से आपको एक करना होगा। तो स्टूडेंट्स 3 में से आपको एक करना होगा और वे तीन में से एक कौन सा यानी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर यानी कि वॉच कीजिए। और बड़ा प्रश्न होगा वो भी पाँच नंबर का होगा। तो स्टूडेंट इस तरह से Panorama Book आपके दस नंबर की रही। तो मैं थोड़ा जल्दी में यानी कि ये बता देता हूँ ताकि यानी कि वीडियो लंबी ना बने। सबसे पहले छोटे प्रश्न की बात करें स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैं केवल तीस प्रश्न लेकर के आया हूँ, जिसमें यानी कि छब्बीस परसेंट छोटे प्रश्न है और चार परसेंट क्या है, बड़े प्रश्न है। तो कहने का मतलब क्या है, चार परसेंट पाँच परसेंट यानी कि बड़े प्रश्न है और क्या है ज़्यादातर छोटे प्रश्न है। और जैसे ही एग्ज़ाम एकदम नज़दीक आ जाएगा तो मैं एकदम से यानी कि कम वीडियो कम क्वेश्चन जो एकदम से यानी कि इम्पोर्टेंट है उन प्रश्नों को मैं लेकर के आने वाला हूँ। अभी यानी कि आपके एग्ज़ाम के लिए कुछ टाइम पड़ा है, इसलिए मैं आपके सामने यानी कुछ ज़्यादा प्रश्न रख रहा हूँ। और जैसे ही एग्ज़ाम नज़दीक आएगा तो उस टाइम आपको एक वीडियो और प्रोवाइड कर दूँगा Panorama की, जिसमें यानी कि क्या होगा वो ही यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो मैं आपके सामने रख दूंगा। तो चलो देखिए, सबसे पहले यानी कि थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स के जो क्वेश्चन आंसर रहने वाले हैं। तो देखिए पहले चैप्टर से टाइगर किंग से, why did the tiger king buy for his son, यानी कि what did the tiger king buy, यानी टाइगर किंग ने यानी कि क्या खरीदा अपने बेटे के थर्ड बर्थडे के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है how was the prince Jang Jang Bahadur brought up, कि प्रिंस जंग जंग बहादुर का ब्रोटअप कैसे हुआ। तीसरा प्रश्न, who was the tiger king, tiger king कौन था और why did he get that name, और उसने ये नाम क्यों प्राप्त किया। तो इस तरह से यानी कि ये टाइगर किंग का हुआ। अब अगला जो दूसरा चैप्टर है उस चैप्टर के, तो स्टूडेंट्स मैं हर चैप्टर के यानी कि क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ और नेक्स्ट जो वीडियो आएगी लास्ट में एग्जाम के टाइम पर उसमें यानी कि चुनिंदा प्रश्न होंगे। तो अब देखिए ग्रैंड मदर वाले चैप्टर से है कि what were the grandmother's views about learning music, कि ग्रैंड मदर के क्या विचार थे म्यूजिक सीखने के बारे में। अगला क्वेश्चन है how did grandmother help, grandmother कैसे मदद करती थी अपने ग्रैंडसन की इन द मॉर्निंग में, मॉर्निंग के time before going to school, school जाने से पहले। अगला क्वेश्चन है describe the grandmother's association with the sparrows, कि ग्रैंड मदर का जो जुड़ाव था चिड़िया के साथ उनका वर्णन कीजिए। ये सारे स्टूडेंट्स छोटे प्रश्न है, लॉन्ग क्वेश्चन मैं लास्ट में बताने वाला हूँ। अब अगला देखिए, why were the passers by greatly perplexed, स्वयंवर वाला और जो गिटार प्लेयर है उससे है कि पासर बाई बहुत ज़्यादा हैरान क्यों हुए। अगला क्वेश्चन, what feelings arose, क्या भावनाएं उठी in the heart of passers by, passers by के हृदय में after listening to the music, music सुनने के बाद। अगला है very very important person, what is the meaning of the word swayamvar, स्वयंवर का मतलब क्या है। और दसवां प्रश्न है why were the princess parents sad, राजकुमारी के माता पिता उदास क्यों थे। अब अगला यानी कि गफूर वाला चैप्टर है स्टूडेंट्स, ये जो चैप्टर है इससे यानी कि एक बड़ा पर्सन यानी कि हंड्रेड परसेंट आएगा, ये मान के चलिए। वो कौन सा पर्सन होगा वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, तो ये भी बताने वाला हूँ कौन कौन से करेक्टर स्केच आपको अच्छे से लर्न करना है। तो अब देखिए अगला है why did the Ghafoor not sell Mahesh at the cattle market, की गफूर है वो महेश को अपने बैल को कैटल मार्केट में क्यों नहीं बेचना यानी कि चाहता था। इस चैप्टर से यानी स्टूडेंट्स छोटे क्वेश्चन पूछे जाने की बजाय बड़ा क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है, फिर भी छोटे क्वेश्चन मैं आपको यानी कि लिखवा रहा हूँ। Why was there so much scarcity, वहाँ पे बहुत ज़्यादा यानी कि कमी क्यों थी वाटर की इन द विलेज यानी कि गांव में। ये गफूर वाले चैप्टर से ही है। अब अगला यानी कि love across to the salt desert chapter से है स्टूडेंट्स, इससे छोटे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। Why did the Rann look like paralyse monster, की जो रन था, कच्छ का जो रन था वो पैरालाइज मोनेस्टर यानी कि शक्तिहीन राक्षस के समान यानी कि क्यों दिख रहा था। अगला क्वेश्चन है very very important person, what important incident occurred, क्या महत्वपूर्ण यानी घटना घटी जब Fatima came into the village यानी कि गाँव में आई। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगला क्वेश्चन है, अगला question why did Fatima not like Mahfooz Ali, Fatima है महफूज अली को लाइक क्यों नहीं करती थी। उम्मीद करता हूँ ये चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा तो आपको यानी कि दिक्कत नहीं आएगी। अगला क्वेश्चन है देखिए अगले चैप्टर से आयरन एडलर वाले से बड़ा प्रश्न भी पूछा जा सकता है इस चैप्टर से कि what were Holmes disguise to solve the case, यानी कि होम्स ने यानी कि केस सोल्व करने के लिए किसका भेष बदला। या अगला क्वेश्चन है why could the king of Bohemia not marry Adler, king of Bohemia है वो एडलर से शादी क्यों नहीं कर सका। अगला question why did the king want his letters and photograph back, राजा है वो अपना लेटर और फोटोग्राफ वापस क्यों लेना चाहता था। अब नेक्स्ट यानी कि क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, अगला है कि what did M Hamel say about the French language. छोटा पर्सन अगर आता है तो वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है स्टूडेंट्स कि एम हेमल ने फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में क्या कहा। और अगला है what order came from Berlin, यानी बर्लिन से क्या आदेश आया। ये छोटे पर्सन है स्टूडेंट, इससे भी बड़ा पर्सन मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ। अब अगला देखिए अगले चैप्टर से कि why did the pedlar sign himself as a captain von Stale, यानी कि पेडलर ने अपना साइन कैप्टन वॉन स्टले के रूप में क्यों किया। Next question why did the iron master speak kindly, iron master बहुत दयालुता से क्यों बोला पेडलर के साथ और उसे इनवाइट क्यों किया अपने घर। और why did the pedlar decline, और पेडलर ने मना क्यों कर दिया इनविटेशन का। अब अगला क्वेश्चन है how did the crofter behave, crofter ने कैसा बिहेव किया पेडलर के साथ आफ्टर ओपनिंग द डोर, यानी दरवाज़ा खोलने के बाद उस वर्द यानी किसान ने कैसा बिहेव किया। एक क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, पहला जो यानी कि चैप्टर था टाइगर किंग उससे यानी रह गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है, इसको आप अच्छे से देख लेना कि why was the tiger hunting banned in the Pratibandhapuram, कि प्रतिबंधपुरम में टाइगर हंटिंग बैन क्यों था। तो स्टूडेंट इस तरह से चौबीस पर्सन छोटे पर्सन है, सारे के सारे इजी पर्सन है, आप अच्छे से यानी कि इसको लर्न कर लेना। एग्जाम के टाइम इनसे भी कम क्वेश्चन मैं आपको आपके लिए लेके आ रहा हूँ और कुछ model paper भी और लेकर के आऊँगा। उम्मीद करता हूँ इन्हीं प्रश्न से एग्जाम में यानी कि पूछे जाएंगे। अब देखिए तीन, अब लॉन्ग टाइप क्वेश्चन की बात करें तो आपके यानी एग्जाम में तीन प्रश्न दिए होंगे और तीन में से आपको करना कितना होगा, तीन में से एक करना होगा और पाँच नंबर का होगा स्टूडेंट्स। तो ये छोटे प्रश्न है, ये पाँच नंबर के आएंगे, पाँच दिए होंगे और पाँचों ही करने होंगे। लॉन्ग क्वेश्चन में तीन में से एक करना होगा। तो स्टूडेंट्स छः प्रश्न मैं आपके सामने रख रहा हूँ, छः में से यानी कि उम्मीद करता हूँ कि तीनों के तीनों ही आ जाए और तीनों नहीं तो एक क्वेश्चन आपको मैं ऐसा बताने वाला हूँ जो ये मान के चलिए हंड्रेड परसेंट यानी आपके एग्जाम में आएगा। वो क्वेश्चन हर स्टूडेंट्स के लर्न होना चाहिए। और जब ये क्वेश्चन आ जाए तो आप यानी कि एग्जाम देने के बाद आप क्या कर देना, यानी कि इसके अंदर कमेंट में ज़रूर बताना मेरे को कि ये क्वेश्चन सर आपने बोला था वो आया है या नहीं आया है, लेकिन मैं मानता हूँ कि ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट यानी कि पूछे जाने वाला है। तो स्टूडेंट्स वो देखिए एक सौ पच्चीस वर्ड्स में जो क्वेश्चन आएंगे, पहला ही पहला जो क्वेश्चन सबसे इम्पोर्टेंट जिसकी यानी कि बहुत ज़्यादा उम्मीद है पूछे जाने की, और यही क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ कि ये एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। और क्वेश्चन है draw a character sketch of Gafur, Ghafoor का चरित्र चित्रण कीजिए। ये जो चौथा जो चैप्टर है स्टूडेंट्स, गफूर वाला जो चैप्टर है उस चैप्टर से है। तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से यानी कि लर्न कर लीजिए कि draw a character sketch of Gafur, यानी कि गफूर के का करेक्टर स्केच लिखिए। सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, और आपसे बड़े पर्सन याद होते हैं या नहीं होते हैं वो अलग बात है, लेकिन ये क्वेश्चन सब स्टूडेंट्स के लर्न होना चाहिए। अब अगला दूसरा क्वेश्चन है पेडलर वाले से, वो वॉज एडला, बड़ा पर्सन है, एडला कौन थी और how did she change the pedlar behaviour, और पेडलर का बिहेवियर उसने कैसे बदल दिया। अच्छा पर्सन है ये भी, आप यानी कि इस पर्सन को भी अच्छे देखना। और अगला character sketch students, draw a character sketch of Iron Adler, Iron Adler का करेक्टर स्केच लिखिए। स्टूडेंट्स आपके जो तीन पर्सन दिए होंगे उसमें से दो पर्सन करेक्टर स्केच वाले आने वाले हैं। जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट है वो तो यानी कि आप हर चैप्टर के करेक्टर स्केच यानी लर्न कर लीजिए, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स है जो सारा बहुत ज़्यादा याद नहीं कर पाते हैं, वो गफूर का करेक्टर स्केच और आयरन एडलर का करेक्टर स्केच यानी जो कि ट्रबल इन बोहेमिया चैप्टर से है वो अच्छे से ज़रूर लर्न करना। अगला जो अट्ठाईस नंबर पे जो क्वेश्चन है वो है how did the tiger king come in the danger, कि टाइगर किंग है वो कैसे खतरे में आ गया, ऑफ लॉसिंग his throne, अपने यानी कि गद्दी को खोने के कगार पे, और कैसे अपने यानी कि किंगडम को उसने बचाया। उम्मीद करता हूँ कि आपने टाइगर किंग अच्छा सा पढ़ लिया होगा और ये क्वेश्चन आप अच्छे से कर सकते हो। वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है ये भी। अगला क्वेश्चन है हेमल वाले चैप्टर से, the last lesson है उससे, it was the day of surprises for French, कि फ्रेंच के लिए वेरी वेरी यानी कि बहुत ज़्यादा आश्चर्य जनक दिन था। और व्हाट सरप्राइजेज, वह क्या सरप्राइजेज थे नोटिस किया उस फ्रेंड ने उस स्कूल में दैट डे उस दिन। और लास्ट क्वेश्चन है जो कि यानी कि कौन से से है, love across to the salt desert से है, जो ऑप्शन में आ सकता है। दो करेक्टर स्केच पूछ के ये पूछा जा सकता है, discuss the aptness of title love across the salt desert, कि जो love across the salt desert है इसकी टाइटल शीर्षक की उपयुक्तता पे यानी कि आप विचार अपने व्यक्त कीजिए। तो स्टूडेंट ये छः प्रश्न है, छः में से ऊपर वाला जो प्रश्न है एक नंबर का, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सबके याद होना चाहिए। और उम्मीद करता हूँ कि आप ये छः प्रश्न अच्छे से लर्न कर लोगे। और टोटल तीस प्रश्न हुए तो आप तीस प्रश्न को यानी कि अच्छे से अपनी कॉपी में नोट कीजिए, अपना टेस्ट स्वयं देते रहिए, अच्छे से लर्न कीजिए। उम्मीद करता हूँ कि इन प्रश्न में से एग्जाम में प्रश्न है वो एग्जाम में पूछे जाएंगे। और अगर आपने चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching. Please like, shares and subscribe the channel.